अज हम बनाने जा रहे हैं ग्रेवी वाला बोना चिकन चले शुरू करते हैं मैंने लिया है 500 ग्राम चिकन जिससे मैंने अच्छे से दो कर मैरिनेट कर लिया है करीब 2-3 गंटे तक मैरिनेशन में मैंने यूज किया है कश्मीरी लाल मिर्च 2 चमच एक चमच जिंजर गार्लिक पेस्ट आदा चमच नमक लिया है और आदा चमच लिया है विनेगर यहां मैंने लिया एक कडाही और उसमें 2-3 तेबल स्पून सरसो का तेल आड़ कर लिया है तेल गर्म होने पर मैं आड़ करूँगी इसमें अपना मैरिनेट किया हुआ चिकन और एक साइड को करीब 2 मिनट तक भूनूँगी यह दिखिए इस तरीके से अब मैं चिकन के पीसेज को फ्लिप कर दूँगी और दूसरी साइड से भी अच्छे से बहुन लूँगी करेब 2 मिनट तक हमें चिकन को सैमी कुक करना है अब हम चिकन को प्लेट में निकाल लेंगे यह दिखिए चलिए अब मसाला बनाते हैं सेम पैन जिसमें हमने चिकन को भूना है उसमें एड करेंगे एक साबत लाल मेर्च और फाइनली डाइस किये हुए तीन मीडियम साइज के अनियन अब हम डालेंगे एक चमच जिंजर गार्लिक पेस्ट और आदा चमच हल्दी पाउडर और अच्छे से मिक्स कर लेंगे हमने होल स्पाइस को ड्राय रोस्ट करके अभी रेडी किया है होल स्पाइस में मैंने लिया है एक चमच जीरा दो से तीन लॉंग आदा चमच सौफ दो हरी इलाइची एक चोटा तुकड़ा दाल ची निका पांच से साथ काली मर्च एक तेज पत दो चमच कसूरी में थी त दो से तीन मिनट तक अच्छे से पकाएंगे और फिर उसके बाद आड़ करेंगे बुने हुए चिकन के पीसे तक इस तरह से और अच्छे से मिला लेंगे अब हम फ्लेम को लो कर देंगे और अड़ करेंगे दही दही को मैंने फ्रिज से बाहर निकाल कर रख लिया था रूम टेंप्रेचर पर लाकर हमने दही को अड़ किया है ताकि हमारा दही फट ना जाए अब अच्छे से मिक्स करेंगे दही आड़ करने से हमारे चिकन का कलर और टेक्शर बहुत अच्छा हो जाएगा थोड़ा सा पानी डाल कर हम क्रेवी की कंसिस्टेंसी को एज़ेस्ट कर लेंगे अब हम इसमें एड़ करेंगे आदा चमच नमक और अच्छे से मिला लेंगे दो से तीन मिनट तक चलने के बाद हम लिड लगा कर कवर कर देंगे और लो फ्लेम पर साथ से दस मिनट तक पकने देंगे अब हम लिड ढटा कर देखते हैं ये देखिए इस तरह क्रेवी वाला बनता है ये बढ़िया लाजवाब भुना हुआ चिकन मसाला अब हम इसे सर्फ करेंगे बहुत ही मज़ेदार जाइका है इसका आप भी एक बाद ट्राइ जरूर कीजेगा देखिए कितना इजी और टैम्टिंग भुना चिकन मसाला रेडी हुआ है मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को शेयर करें अपनी फ्रेंज और फैमली के साथ मेरे सपोर्ट करें और मेरी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बैल आइकन को जरूर दबाएं थैंक यू